Class three, second language, Hindi. तो बच्चों, रोज़ सुबह आपको कौन जगाता है? इस धरती में कौन अपनी रोशनी को फैलाता है? इसका जवाब है सूरज। हमें रोज़ सुबह जगाने वाला सूरज है। इस पाठ का नाम जो मैं आज आपको चर्चा करने जा रही हूँ, उसका नाम है सूरज। रोज़ सुबह सूरज आकर सबको सदा जगाता है। रोज का अर्थ है प्रतिदिन, सुबह का अर्थ है प्रातः काल, आकर का अर्थ है आना, सबको का अर्थ है सभी को, जगाता का अर्थ है उठाता। तो बच्चों, इस कविता में रोज सुबह सूरज आकर सबको सदा जगाता है। हम लोग के एक एक जो शब्द के अर्थ हम लोग ने जाने हैं, अब उसका अर्थ मैं आपको बताऊंगी कि प्रतिदिन प्रातःकाल, सुबह प्रातःकाल सूरज आकाश में उदित होता है। हम सभी को क्या करता है? नींद से जगाता है। यदि बच्चों सूरज ना हो तो चारों ओर क्या होगा? अंधेरा ही अंधेरा होगा। तो सूरज हमें क्या देता है? रोशनी देकर जो अंधकार है उसको दूर करने में सहायता करता है। तो सूरज के उदय होते ही हम सब क्या करते हैं? अपने अपने कामों में लग जाते हैं। तो यह हुआ इसका दो जो पहली लाइन का अर्थ। अब दूसरी स्टैंजा में आते हैं कि शाम ढले आराम करने अपने घर वो जाता है। ढले का अर्थ है अस्त होना, आराम का अर्थ है विश्राम। शाम होते ही सुबह से सूरज आकाश में हमें दिखाई देता है। फिर शाम को क्या होता है? शाम होते ही जिस प्रकार सभी लोग अपने अपने घरों को चले जाते हैं आराम करने, उसी प्रकार सूरज भी शाम को आराम करने अपने घर वो जाता है, क्योंकि आसमान में सुबह से सूरज आता है, सबको जगाता है। उसके बाद शाम होते ही जिस प्रकार सब लोग अपने घर को जाते हैं, उसी प्रकार सूरज भी आराम करने, विश्राम करने अपने घर वो चला जाता है।
दिन भर खुद जलकर गर्मी और रोशनी फैलाता है। दिन भर का अर्थ है पूरा दिन, खुद का अर्थ है स्वयं, जलकर का अर्थ है जलना, रोशनी का अर्थ है उजाला, फैलाता का अर्थ है बिखेरना, बिखेरता। तो इसका अर्थ है सूरज दिन भर स्वयं गर्मी से जलता रहता है। सूरज एक आग का गोला है, वो बहुत गर्म रहता है। सूरज को गर्मी, सूरज की गर्मी में बहुत ही जलन होती है। पूरा दिन सूरज हम सबको सब जगह रोशनी ही फैलाता है। तो हमें सूरज फिर क्या देता है? गर्मी और रोशनी सभी जगह फैलाता है। फिर सूरज क्या करता है? रोज़ सुबह आता है और सबको नींद से जगाता है। शाम होने के बाद में जैसे हम लोग सब अपने अपने घरों को चले जाते हैं, उसी प्रकार सूरज भी आराम करने अपने घर वो चला जाता है। उसके बाद क्या होता है? सूरज दिन भर खुद जलता रहता है। सूरज एक आग का गोला है, तो उससे हमें क्या-क्या मिलता है सूरज से? गर्मी और रोशनी। रोशनी का अर्थ है उजाला। तो यह गर्मी और रोशनी हमें देता है सूरज। हमें देता अनाज फल फूल, बारिश भी यही कराता है। देना, देता का अर्थ है देना, अनाज का अर्थ है अन्न, फूल का अर्थ है पुष्प, बारिश का अर्थ है वर्षा। जिस प्रकार सूरज हमें जगाता है और उसके बाद रोशनी देता है, गर्मी देता है, इसके साथ ही साथ हमें और भी बहुत कुछ देता है। जैसे सूरज के प्रकाश के द्वारा जो है, सूरज की जब किरणें पेड़ पौधे पर पड़ती है तब वह पेड़ पौधे अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। यदि सूरज ना हो, जिस जगह सूरज की किरणें ना पड़ने से वह पेड़ हरा भरा ना रहकर सूख कर मर जाता है। उसी प्रकार अनाज उगाने, पेड़ पौधों को भोजन बनाने में भी सूरज हमारी सहायता करता है।
इस प्रकार सूरज हमें फल, फूल, अनाज देता है और बारिश भी सूरज के कारण ही होती है। तो इस प्रकार सूरज हमारी बहुत सहायता करता है, हमें नींद से जगाता है। उसके बाद खुद जलता है, स्वयं जलते रहता है। उस जलन के बहुत उस उस गर्मी में बहुत ही जलन होती है और उसके बाद वह हमें चारों तरफ़ रोशनी ही रोशनी फैलाता है। इसके साथ साथ हमें अन्न देता है, फल और फूल देता है। जो पेड़ पौधे बड़े होते हैं, वह सूरज की किरणें पड़ने से ही वह पेड़ हरा भरा रहकर वह हमें फल और फूल देता है। उसके साथ ही साथ बारिश भी कराता है। जीना उसी का जीना है जो काम दूसरों के आता है। तो यहाँ पर इस कविता में कवि ने हमें यह भी सिखाया है कि अपने लिए सब लोग जीते हैं। यहाँ पर जब देश की आज़ादी के लिए बहुत वीरों ने अपने प्राण त्याग दिए, उस जो शहीद लोग हैं वे अपने लिए कभी भी नहीं जिए। वह उसने प्राणों की आहुति देकर दूसरों की सहायता की है। उसी प्रकार हम सूरज यहाँ पर जो कवि कवि ने हमें इस पाठ के माध्यम से यह समझाया है कि जिस प्रकार सूरज भी हमें अप, दूसरों के ही काम आकर हमेशा दूसरों की ही सहायता करता है, सबको नींद से जगाता है और खुद जलता रहता है, गर्मी देता है, रोशनी देता है, उसके बाद हमें अनाज, फल, फूल और बारिश भी यही कराता है। तो उसी प्रकार हमें भी सूरज के जैसा दूसरों के काम आना चाहिए। जो गरीब हैं, अपाहिज हैं, जो असहाय लोग हैं, उसी सूरज के समान हमें भी दूसरों के काम आना चाहिए। जैसे कि उदाहरण के लिए मदर टेरेसा। मदर टेरेसा ने अपना पूरा जीवन गरीबों की सहायता में ही गुजार दिया। तो उसी प्रकार जिस प्रकार सूरज और बहुत सारे जो वीर जवान हैं, हमें भी यह पाठ के द्वारा यह सीखना है कि हमें भी दूसरों के काम आकर दूसरों की सहायता करके हमें भी अच्छा नाम कमाना है।